नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम कक्षा 10 RBSE Hindi अनिवार्य का वार्षिक परीक्षा का पेपर देखने जा रहे हैं। जो मॉडल पेपर है, बहुत ही अच्छा पेपर है। अगर इस पेपर में आपने 70 से अबव मार्क्स प्राप्त कर लिए तो इस चीज़ की, इस बात की पूरी उम्मीद है कि आपके मेन एग्ज़ाम में 78 टू 80 मार्क्स आने की पूरी पूरी संभावना है। तो आप इस पेपर को एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, स्किप ना करें और आराम से पॉज कर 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 आप इसको देख सकते हैं। पहला जो प्रश्न है वो अपठित गद्यांश है, उसमें से 5 प्रश्न पूछे जाएंगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। इसी में अगला पार्ट अपठित पद्यांश का है, उसमें से भी 5 प्रश्न पूछे जाएंगे वस्तुनिष्ठ प्रकार के। तो 5 और 5 10 प्रश्न हो गए। 11वां और 12वां जो प्रश्न है वस्तुनिष्ठ वो पुस्तक में से पूछे जाएंगे, क्षितिज में से। उसके बाद जो अगला प्रश्न है उसमें एक एक नंबर के 6 प्रश्न आएंगे रिक्त स्थान के, जो ग्रामर के प्रश्न आएंगे। और अगला जो तीसरा प्रश्न है उसमें एक एक नंबर के 12 प्रश्न आएंगे, वन लाइनर अपन कह सकते हैं, बिल्कुल ही संक्षिप्त उत्तर देने होंगे लगभग 20 शब्दों में। और फिर आता है खंड ब, इसमें प्रश्न संख्या 4 से 16 तक प्रश्न पूछे जाएंगे, उनकी उत्तर सीमा 40 शब्द होगी और प्रत्येक प्रश्न जो है वो 2-2 नंबर का होगा। आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार पेपर है। आप इसको हल करने की कोशिश करें ताकि आपका एक बार खुद का इवेल्युएशन हो जाए कि आप कितना क्या कर सकते हैं, कितना एनुअल एग्जाम के लिए आप तैयार हैं। ये जो 15वां और 16 जो प्रश्न है वो लेखक परिचय और कवि परिचय का है, 2-2 नंबर के दोनों प्रश्न आएंगे। लेखक परिचय में भी 2 आएंगे और कवि परिचय में भी 2 आएंगे, अथवा में आएगा, एक एक का आपको करना है। फिर आता खंड स, इसमें सप्रसंग व्याख्या है गद्यांश से, ऑप्शन आएगा। 18वें प्रश्न में पद्यांश की व्याख्या है, इसमें भी आपके पास ऑप्शन है, 3-3 नंबर का आएगा और ये नंबर भी डिवाइड किए गए हैं 1 प्लस 2 में।
एक नंबर का प्रसंग और दो नंबर की व्याख्या। और आ, फिर भी आपको विशेष लिखना है, आप ये ना सोचें कि एक प्लस दो में ही ये बटा हुआ है। विशेष लिखेंगे तो इसका अलग ही प्रभाव पड़ेगा, जो कॉपी चेक करने वाला टीचर होगा तो अच्छे मार्क्स आने की पूरी पूरी संभावना है। उन्नीसवां जो प्रश्न है ये निबंधात्मक प्रश्न है, लेकिन इतना बड़ा उत्तर भी नहीं लिखना, साठ शब्द ही इसकी उत्तर सीमा दी गई है और ये तीन तीन अंक के पूछे जाएंगे। ऑप्शन होगा इसमें, जो भी आपको इजी लगे वो आप करें। बीसवां प्रश्न भी वही निबंधात्मक है, ये पद्य में से आया है और जो उन्नीसवां है वो गद्य पार्ट में से आया है। फिर है खंड द। खंड द में चार नंबर चार नंबर का निबंध पूछा जाएगा, जिसमें आपके सामने संकेत बिंदु भी दिए गए हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा है। इसमें चार ऑप्शन आएंगे, उनमें से आपको कोई भी एक जो आपको इजी लगे वो आपको चूज करके उसके ऊपर लगभग तीन सौ शब्दों में आपको निबंध लिखना होगा। बाईसवां प्रश्न है, उसमें पत्र लिखवाया जाएगा, वो भी चार नंबर का है। एक औपचारिक होगा, एक अनौपचारिक होगा, दोनों में से एक करना है। और जो तेईसवां प्रश्न है, अंतिम प्रश्न है, वो भी चार नंबर का, उसमें आपसे विज्ञापन तैयार करवा, करवाया जाएगा पच्चीस से पचास शब्दों के अंदर। कहने का मतलब इसको अट्रैक्टिव जितना ज़्यादा हो सके उसको आकर्षक बनाएं, शब्द कम हो, डिजाइनिंग वगैरह अच्छी हो, अट्रैक्टिव लगना चाहिए विज्ञापन। तो ये था कक्षा दस का प्री बोर्ड एग्ज़ाम का मेरे द्वारा बनाया गया पेपर। आप इसको सोल्व करना और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।